हेलो Friends, नमस्कार सभी को। मैं chef ashok स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel cooking chef Ashok.
तो आज मैं आपको बताऊंगा pepper chicken Dry कैसे बनाता है। Pepper Chicken जो वो South India की बहुत ही फेमस डिश है। ये खाने में काफ़ी टेस्टी भी होता है और इसको बनाने के लिए बहुत ही कम ingredients की ज़रूरत पड़ती है। बैचलर्स के लिए एक नंबर की रेसिपी है क्योंकि इसको बनाने में टाइम भी कम लगता है और मीसा भी कम करना पड़ता है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने 800 ग्राम विद बोन चिकन लिया है। चिकन को हम सबसे पहले अच्छे से धो लेंगे। तो धोने के लिए मैंने इसमें नमक ऐड किया एक चम्मच और साथ में इसमें दो चम्मच विनेगर डालेंगे। नमक और विनेगर से धोने से क्या होता है, चिकन के अंदर जो स्मेल होती है ना वो खत्म हो जाती है। हो सके तो 10 मिनट तक आप इसी पानी में चिकन को छोड़ दीजिए, उससे क्या होगा, चिकन के अंदर तक नमक का टेस्ट भी चला जाएगा। और अगर आपके पास विनेगर ना हो तो आप लेमन जूस का यूज़ कर सकते हैं। इससे क्या होता है, जो ब्लड वगैरह होता है ना चिकन के अंदर वो सारा निकल जाता है। तो ये देखिए चिकन को मैंने यहाँ पे तीन पानी से धो लिया है। अब इसके बाद जो लेग पीस होते हैं ना उसमें अच्छे से कट लगा दीजिए। कट हम तो लगाते हैं ताकि जो मोटे पीसेज होते हैं ना ये जल्दी पक जाएँ और इसके अंदर तक नमक मिर्ची का टेस्ट चला जाए। फिर हम चिकन को मैरिनेट करेंगे। बिल्कुल थोड़ा सा आपने इसमें हल्दी पाउडर डालना है और थोड़ा सा आपने लाल मिर्ची पाउडर डालना है। साथ में इसमें नमक डाल दीजिए आधा चम्मच और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इससे क्या होगा, चिकन के अंदर नमक का टेस्ट रहेगा और दूसरा कलर अच्छा आता है। तो इसको कम से कम 10 मिनट तक ऐसे छोड़ दीजिए, तब तक दूसरी तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने एक स्टेनलेस स्टील का पैन लिया है और उसमें एक चम्मच साबुत काली मिर्च डालेंगे और एक चम्मच इसमें साबुत जीरा ऐड करेंगे। अब आपने गैस की फ्लेम चालू कर देनी है। एकदम लो फ्लेम में इनको कम से कम दो से तीन मिनट तक ड्राई रोस्ट कर लेना है। इससे इनके अंदर जो मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाएगा। ये देखिए थोड़ी देर ड्राई रोस्ट करने के बाद आपने आधा छोटा चम्मच इसमें saunf डालनी है और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। गैस की फ्लेम बंद कर देनी है। ये पैन की हीट से ही ड्राई रोस्ट हो जाती है saunf, इसको आपने जलाना नहीं है। और ये देखिए आपने इनको ना पीसना नहीं है, इनको आपने क्रश करना है। तो बेलन की सहायता से मैं यहाँ पे क्रश कर रहा हूँ। इस तरह से क्रश करके आप इस मसाले को चिकन के अंदर डालेंगे ना, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने इनको क्रश कर लिया है और तड़के के लिए यहाँ पे मैंने प्याज लिया है। ढाई सौ ग्राम प्याज का यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे मैं आठ सौ ग्राम चिकन बनाने के लिए। प्याज को आपने स्लाइस काट लेना है कि देखिए इस तरह से आप प्याज को चॉप भी कर सकते हैं, बारीक भी काट सकते हैं, बट इस तरह से डालेंगे तो प्याज अच्छे से गल जाता है। और ये देखिए काटने के बाद आपने इसको ऐसे मैश कर लेना है ताकि इसके सारे लच्छे वो अलग अलग हो जाएं। तो प्याज कटिंग भी हो गया। अभी हमें यहाँ पे लहसुन चाहिए होगा, तो यहाँ पे मैंने दस कलियाँ लहसुन की ली है। लहसुन को आपने कूट के डालना है। कूट के डालेंगे ना टेस्ट देखिएगा चिकन के अंदर कितना ज़बरदस्त आएगा। तो बस आपको इतनी ही तैयारी करनी है। अब यहाँ पे मैंने एक स्टेनलेस स्टील का पैन लिया है और उसमें ऑयल ऐड करेंगे। तीन बड़े चम्मच मैंने यहाँ पे ऑयल डाला है। ऑयल की भी कम ही ज़रूरत पड़ती है इसको बनाने के लिए। ऑयल जैसे थोड़ा हीट हो जाए थोड़ा सा आप इसके अंदर साबुत जीरा डाल दीजिए, बिल्कुल थोड़ा सा, और साथ में कूटा हुआ लहसुन भी डाल दीजिए। अभी आपने गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है और मीडियम फ्लेम में लहसुन को थोड़ी देर के लिए पका लेना आपने।
तो इसमें मैंने साबुत लाल मिर्ची डाली है, मिर्ची को यहाँ पे मैंने तोड़ के डाला है। तो ये देखिए लहसुन में कलर आना यहाँ पे शुरू हो चुका है। फिर हम इसमें प्याज भी ऐड कर देंगे, स्लाइस कटा जो हमने प्याज रखा था। और अब आपने गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है और मीडियम फ्लेम में प्याज को तब तक पकाना है जब तक इसके अंदर जो मॉइस्चर है ना वो खत्म ना हो जाए और कंटिन्यू आपने पलटा चलाते रहना है, ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना आपने प्याज को। तो देखिए थोड़ी देर पकाने के बाद हम इसमें हरी मिर्ची ऐड करेंगे। मिर्ची को मैंने लंबा लंबा काट के डाला है, आप चाहें तो बारीक काट के भी डाल सकते हैं मिर्ची को यहाँ पे। और वैसे आपने गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है और मीडियम फ्लेम में प्याज को पकने देना है। मीडियम फ्लेम में प्याज को हम यहाँ पे तो पका रहे हैं ताकि प्याज गलना शुरू हो जाए। जब भी हम मीडियम फ्लेम में प्याज को पकाते हैं ना, प्याज अच्छे से गल जाता है। करी पत्ता भी डाला है मैंने यहाँ पे थोड़ा सा। और ये देखिए प्याज का जो कलर है यहाँ पे चेंज होना शुरू हो चुका है और प्याज के अंदर जो मॉइस्चर है ना वो भी खत्म हो चुका है यहाँ पे। फिर हम इसके अंदर चिकन ऐड करेंगे। तो जो चिकन मैरिनेट करके रखा था इसको आपने ना डायरेक्ट पलटी नहीं करना है, क्योंकि इसके नीचे ना पानी रहता है, तो पानी का यूज़ नहीं करना है। देखिए चिकन चिकन को मैंने निकाल के डाल दिया बॉल के अंदर से। अब आपने गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई करनी है और मीडियम टू हाई फ्लेम में तीन से चार मिनट तक चिकन को भून लेना है। तब तक भूनना है जब तक चिकन के बाहर से चिकन का जो कलर है ना वो चेंज होना शुरू ना हो जाए। तो ये देखिए चिकन का कलर यहाँ पे चेंज होना शुरू हो चुका है। फिर हम इसमें दो बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। अगर आपके पास मिक्सी ग्राइंडर नहीं है तो आप अदरक लहसुन को कूट के भी डाल सकते हैं यहाँ पे। पेस्ट डालने के बाद अपने गैस की फ्लेम मीडियम कर देनी है और मीडियम फ्लेम में तीन से चार मिनट तक आपने चिकन को यहाँ पे पका लेना है ताकि अदरक लहसुन का जो पेस्ट है वो भी अच्छे से पक जाए। और मीडियम फ्लेम में ही पकाना है, नहीं तो कढ़ाई के नीचे अदरक लहसुन का पेस्ट चिपकना शुरू कर देता है। आधा छोटा चम्मच इसमें नमक ऐड करेंगे। आधा छोटा चम्मच मैंने नमक पहले ऐड कर दिया था। तो 800 ग्राम चिकन के लिए एक चम्मच काफ़ी रहेगा यहाँ पे। अब आपने चिकन को और प्याज को तब तक पकाना है जब तक ऑयल छोड़ना शुरू ना कर दे। और गैस की फ्लेम यहाँ पे मैंने मीडियम ही रखी है। तो ऊपर से कवर कर देते हैं और थोड़ी देर के लिए कवर करके पकाएंगे ताकि जो प्याज है वो अच्छे से गल जाए। ऊपर से कवर करके पकाने से प्याज जल्दी गल जाता है। ये देखिए आप देख सकते हैं चिकन ने यहाँ पे ऑयल को सेपरेट करना शुरू कर दिया है और प्याज भी हमारे यहाँ पे लगभग गल ही चुका है। अब आप बोलेंगे कि प्याज कच्चा रह जाएगा, उसका टेस्ट मीठा आएगा, तो इसके अंदर इतनी मिर्ची होती है कि वो पूरे टेस्ट को बैलेंस कर देती है। फिर हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो लगभग दस से बारह मिनट तक मैंने चिकन की भुनाई की थी और इसमें दो कप मैंने इसमें गर्म पानी ऐड किया। अब यहाँ पे पानी गर्म ही डालना है, ठंडे पानी का यूज़ नहीं करना है। और गर्म पानी डालने के बाद आपने इसको ऊपर से कवर कर देना है और आराम से पंद्रह मिनट तक इसको पकने दीजिए। पानी डालना ज़रूरी है, अगर आप ड्राई में ही चिकन को पकाते रहेंगे उससे ना चिकन केवल ना हार्ड हो जाता है। तो ये देखिए पंद्रह मिनट तक मैंने लो फ्लेम में चिकन को आराम से पका लिया ऊपर से कवर करके। पच्चीस मिनट हो चुके हैं तो टोटल चिकन को पकते हैं और पच्चीस मिनट में जो चिकन है ना अच्छे से वेल डन हो जाता है, अच्छे से कुक हो जाता है। फिर हम इसके अंदर वो कूटा हुआ मसाला ऐड कर देंगे, काली मिर्च, जीरा और saunf का जो पाउडर था तो मैंने थोड़ा सा बचा लिया वो पाउडर।
आप अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा मिर्ची कर सकते हैं। ये मसाला काफ़ी स्पाइसी भी होता है और इसमें saunf का काफ़ी अच्छा फ्लेवर भी होता है। तो मसाला डालने के बाद थोड़ा सा इस मसाले को भी पकने देते हैं, ऊपर से कवर कर दीजिए दो मिनट तक, ताकि ये मसाला अच्छे से चिकन के अंदर तक चला जाए। तो देखिए दो मिनट के बाद हमारा जो चिकन है वो अच्छी तरह से पक चुका है, मसाला भी पक चुका है। तो बस यही मसाले पड़ते हैं इस चिकन को बनाने के लिए। और लास्ट में आप इसके ऊपर से थोड़ा सा फ्रेश करी पत्ता डाल दीजिए, थोड़े से अदरक के चूल्हे डाल दीजिए और थोड़ा सा आपने बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देना है और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये हमारा dry pepper chicken बनके तैयार हो चुका है।